अब सेकेंड ईयर के अंदर नेक्स्ट यूनिट के अंदर circulatory system और ब्लड के बारे में पढ़ने जा रहे हैं। रक्त यानी ब्लड एक तरल ऊतक है, लिक्विड टिश्यू के रूप में हम इसको जानते हैं। शरीर के अंदर जो भी हम खाते हैं, जो डाइजेशन के अंदर फूड एब्जॉर्ब हुआ उसको अब शरीर की कोशिकाओं की मरम्मत के लिए और उसके ग्रोथ के लिए जो न्यूट्रिशन चाहिए उस न्यूट्रिशन को पहुंचाने का काम रक्त करेगा। रक्त हमारे कोशिकाओं ये टिश्यूज़ तक गैस का एक्सचेंज भी यही करेगा, यानी रेस्पिरेशन में भी रक्त का काम, एक्सचेंज ऑफ गैसेज भी रक्त के द्वारा होगा, और जो डाइजेशन के द्वारा फूड एब्जॉर्ब हुआ, प्रोटीन, कार्बोहाइड्रेट, फैट, उनको भी टिश्यूज़ तक पहुंचाने का काम भी रक्त का ही होता है। इसमें आर्टरीज, वेन और कैपिलरीज का रोल रहता है। रक्त क्या है? रक्त एक तरल ऊतक है, उसके अंदर आरबीसी रक्ताणु, डब्ल्यूबीसी श्वेताणु और प्लेटलेट रक्त बिंबाणु, तीन प्रकार की सेल्स पाए जाते हैं। इनको मिलाकर के रक्त का निर्माण होता है। हार्ट रक्त के, रक्त को पूरे शरीर में अंगों तक पहुंचाने का काम करता है, पंप करता है। और रक्त शरीर हार्ट में दो बार आता है। एक बार शरीर के अंगों से होकर के वेन्स के द्वारा हार्ट के और ऑरिकल में आता है, ऑरिकल से वेंट्रिकल से, और फिर वो रक्त शुद्ध होने के लिए उसके अंदर कार्बन डाइऑक्साइड की मात्रा ज़्यादा होती है, उसको शुद्ध होने के लिए लंग्स की ओर भेजता है। लंग्स से वापस शुद्ध होकर के ऑरिकल में आता है, फिर वेंट्रिकल से दोबारा से शरीर के भागों में पहुंचा दिया जाता है। इस प्रकार से रक्त के अंदर शरीर में दो बार आता है, इसलिए इसको डबल सर्कुलेशन कहते हैं। रक्ताणु आरबीसी हमारे शरीर के अंदर सौ एक दिन तक जिंदा रहते हैं, वो बन जाते हैं, इसलिए बार बार हम कहते हैं कि रक्त का दान कर देना चाहिए, कोई फ़र्क नहीं पड़ता किसी की अगर लाइफ बचती है तो। नेक्स्ट टाइम पे हम इन सब की डिटेल्स पढ़ेंगे, आरबीसी, डब्ल्यूबीसी, प्लेटलेट्स की। हमारे रक्त का थक्का बनने के लिए प्लेटलेट्स बहुत ज़रूरी होते हैं। रक्त के अंदर सॉल्ट्स भी पाए जा रहे हैं, पानी का पार्ट भी होता है। हमारे शरीर के अंदर जो हमारा वजन है उसका लगभग दस परसेंट के करीब, आठ पर, आठ से दस परसेंट के करीब ही ब्लड पाया जाता है। यानी पाँच, एक सत्तर किलो अस्सी किलो का वेट है तो उसका पाँच छः लीटर उसके शरीर के अंदर रक्त पाया जाएगा।
रक्त का थक्का बनने के लिए प्लेटलेट्स होने ज़रूरी होते हैं। इसके अंदर रक्त और लिम्फ एक टर्म आएगी, ब्लड आ गई, प्लाज्मा आ गई, लिम्फ आ गई, सीरम आ गई। अब ब्लड, प्लाज्मा और लिम्फ में कोई विशेष फर्क नहीं है। लिम्फ के अंदर प्रोटीन्स की मात्रा कम हो जाएगी और उसमें स्मॉल जो डब्ल्यूबीसी हैं वो ज़्यादा पाए जाते हैं और प्रोटीन्स की मात्रा घट जाती है। बाकी इतना ही फ़र्क है लिम्फ में और ब्लड में। लिम्फेटिक सिस्टम पैरेलल चलता है। ये रक्त जो टिश्यूज़ हैं, टिश्यूज़ का जो लिक्विड पाए जाते हैं टिश्यूज़ में, उसमें से प्रोटीन्स को वापस ग्रहण करके ये ब्लड में डालता है। यानी मिडल मैन के रूप में लिम्फ क्या करता है, मिडल मैन के रूप में काम करता है टिश्यू और ब्लड के बीच में। तो ये लिम्फ एक तरह से प्लाज्मा से मिलता जुलता ही है, प्रोटीन की मात्रा कम होती है। नेक्स्ट टाइम पे हम W B C, R B C, platelet इनकी डिटेल पढ़ेंगे, कैसे बनते हैं, छोटी अवस्था में ब्लड कहाँ बनता है, फिर मैच्योर हो जाता है तो ब्लड कहाँ बनता है, और क्लॉटिंग के लिए क्या रहता है, आर और हार्ट की स्ट्रक्चर क्या रहेगा, रक्त का काम क्या है, ये सारा नेक्स्ट टाइम पे अपन पढ़ेंगे।